Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं हरबी पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में बाल विकास की दूसरी अवस्था जिसका नाम है बाल्यावस्था के बारे में। और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आपने पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो बाल्यावस्था को इंग्लिश में Childhood भी कहा जाता है। और इससे पहले हम लोग शैशवावस्था पढ़ चुके हैं, जिसकी अवस्था होती है 0 से 5 वर्ष की अवस्था, यानी जन्म से 5 वर्ष की जो अवस्था होती है वो कहलाती है आपकी शैशवावस्था। ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे बाल्यावस्था के बारे में। तो 6 से 12 वर्ष की जो अवस्था होती है आपकी, वो कहलाती है बाल्यावस्था। बाल्यावस्था को दो भागों में बांटा गया है, एक होता है पूर्व बाल्यावस्था, एक होता है उत्तर बाल्यावस्था। तो 6 से 9 वर्ष की जो अवस्था होती है वह पूर्व बाल्यावस्था कहलाती है, और 9 से 12 वर्ष की जो अवस्था होती है वो होती है आपकी उत्तर बाल्यावस्था। तो याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा गया है इनको। अब हम लोग जानेंगे बाल्यावस्था के उपनामों के बारे में और इनको बाय ट्रिक कैसे याद करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए, कोल एवं ब्रूस ने बाल्यावस्था को संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है। कोल एवं ब्रूस ने बाल्यावस्था को संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है। इसको कैसे याद करेंगे? कोल मतलब होता है, मान लीजिए कोलगेट, ब्रश यानी ब्रश जिससे हम मंजन करते हैं, और अनोखा काल, ये आपके कीवर्ड हैं। देखिए, जब हम सुबह सुबह उठते हैं और ब्रश पर कोलगेट लगाकर मंजन करते हैं तो हमारा अनोखा काल शुरू हो जाता है। यानी सुबह जब हम उठते हैं और ब्रश पर कोलगेट लगाकर मंजन करते हैं तो हमारा अनोखा काल शुरू हो जाता है। इस तरीके से आप इसे याद कर सकते हैं। अगला है रॉस। रॉस ने बाल्यावस्था को मिथ्या परिपक्वता अवस्था कहा है। मिथ्या परिपक्वता अवस्था, देखिए रास मतलब अच्छा लगना, मिथ्या मतलब मान लीजिए मीठा होता है। इसको कैसे याद करेंगे कि मीठा हमें रास नहीं आता है, मीठा हमें रास नहीं आता है, मीठा रास नहीं आता है, याद कर सकते हैं इस तरीके से।
अगले हैं मनोवैज्ञानिक किलपैट्रिक। इन्होंने बाल्यावस्था को प्रतिद्वंद्वात्मक अवस्था कहा है, प्रतिद्वंद्वात्मक अवस्था कहा है। ठीक है, इसको कैसे याद करेंगे? यानी दो प्रतिद्वंदी थे और वे आपस में लड़े, यानी उन्होंने आपस में द्वंद्व किया और एक दूसरे को किल कर दिया। यानी दो प्रतिद्वंदी थे, मान लीजिए एक ये है एक दूसरा ये है, और ये आपस में लड़े यानी आपस में द्वंद्व किया और एक दूसरे को किल कर दिया। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। अगला है मनोवैज्ञानिक फ्रायड, बाल्यावस्था को जीवन का निर्माण काल इन्होंने कहा है। फ्राय जो है इसको फिर मान लीजिए, फ्राय को जो है फिर मान लीजिए, यानी जीवन का निर्माण काल फिर से होगा, जीवन का निर्माण फिर से होगा। इस तरीके से याद कर सकते हैं आप। तो ये होते हैं हमारे उपनाम। यानी जो आपकी बाल्यावस्था है वो 6 से 12 वर्ष की अवस्था होती है और इसको दो भागों में बांटा गया है। पूर्व बाल्यावस्था जिसका वर्ष अंतराल होता है 6 से 9 वर्ष, यानी 6 से 9 वर्ष की जो अवस्था होती है बाल्यावस्था में वो आपकी पूर्व बाल्यावस्था होती है, और 9 से 12 वर्ष की जो अवस्था होती है वो होती है आपकी उत्तर बाल्यावस्था। तो आप शायद समझ गए होंगे। और शैशवावस्था अगर आपने देखा होगा तो आपको ये भी समझ में आएगा अच्छे से। देखिए अब हैं बाल्यावस्था की विशेषताएं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, एग्जाम में पूछी जाती हैं। देखिए बाल्यावस्था की विशेषताएं, देखिए विद्यालय की अवस्था। देखिए जब बालक 6 वर्ष का हो जाता है तो वह विद्यालय जाने लगता है, तो बाल्यावस्था जो है वह विद्यालय प्रारंभ की अवस्था होती है। ठीक है, खेल की आयु, बालक जो होता है 6 वर्ष का वह खेलों को खेलना पसंद करता है। देखिए आपने देखा होगा कि एक जो 6 वर्ष का बालक होता है वो खेलना ज़्यादा पसंद करता है, पढ़ना लिखना नहीं पसंद करता है। इसीलिए उसे पढ़ाने के लिए खेल पर आधारित पद्धतियाँ हम लोगों को यानी शिक्षकों को बताई जाती हैं कि खेल पर आधारित पद्धतियों के अनुसार ही बालकों को पढ़ाना चाहिए। तो बाल्यावस्था जो होती है वो खेल की आयु होती है। खिलौने की जो आयु होती है, खिलौने की जो आयु होती है वो होती है आपकी शैशवावस्था। खिलौने की आयु शैशवावस्था होती है, खेल की आयु जो है बाल्यावस्था होती है। एग्जाम में इसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट है संग्रह की प्रवृत्ति।
देखिए, बाल्यावस्था ऐसी अवस्था है जिसमें जो बालक होता है वह संग्रह करने लगता है। बालक हों चाहे बालिकाएं हों, जैसे बालक जो होते हैं वो कांच की गोलियां, ताश के पत्ते, कागज़, पेन ये इकट्ठा करते हैं बालक जो होते हैं बाल्यावस्था में। और जो बालिकाएं होती हैं वो सुंदर सुंदर कपड़े, गुड़ियाँ, इस तरीके से जो है चीज़ों को संग्रह करती हैं अपने पास। तो बाल्यावस्था में जो है संग्रह की प्रवृत्ति होती है। अगला पॉइंट है वास्तविक जगत से संबंध। देखिए, वास्तविक जगत से संबंध हो जाता है बाल्यावस्था में। जैसे जब शैशवावस्था में कोई बच्चा होता है तो हम लोग बताते हैं कि जो चंद्रमा है वो हमारे मामा है, ठीक है, या कार्टून जो है वो वास्तविक में है। तो बाल्यावस्था में बालक समझ जाता है कि चंद्रमा जो है वो क्या है और कार्टून जो है वो वास्तविक रूप से नहीं है। तो वास्तविक जगत से संबंध स्थापित कर लेता है बाल्यावस्था में बालक और बालिकाएं। अगला है रचनात्मक कार्यों में आनंद। इस अवस्था में बालक और बालिकाएं जो होते हैं वो रचनात्मक कार्यों में रुचि लेते हैं। यानी उनको अगर कोई चीज़ दे दी जाती है, जैसे उन्हें सुंदर सुंदर कलरफुल कागज़ दे दिए जाएंगे तो उनसे जो है वो एक अन्य प्रकार की चीज़ बना सकते हैं, यानी अन्य प्रकार का कोई फिगर तैयार कर सकते हैं। कागज़ों से कलरफुल पेंसिल दे दी जाए तो वो ड्राइंग बना सकते हैं, ठीक है। तो रचनात्मक कार्यों में वो आनंद लेने लगते हैं। सामाजिक गुणों का विकास। सामाजिक गुणों का विकास, जो 6 वर्ष का बालक होता है प्रारंभ से ही समाज के बारे में जानने लगता है। उसे आज्ञाकारिता, सहकारिता और सहयोग की भावना का विकास जो है उसमें होने लगता है। तो सामाजिक गुणों का विकास जो है बाल्यावस्था में शुरू हो जाता है। नैतिक गुणों का विकास, देखिए नैतिक गुणों का विकास जो है शैशवावस्था में नहीं होता है। तो बाल्यावस्था में जो है नैतिक गुणों का विकास हो जाता है। वह बड़ों का आदर करने लगता है और किस तरीके से किस व्यक्ति से बात करनी है वह जानने लगता है। तो नैतिक गुणों का जो विकास है वह बाल्यावस्था में शुरू हो जाता है। अगला है बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास। देखिए, जो शैशवावस्था होती है वो अंतर्मुखी होती है। बच्चा जो होता है वो एकांत में रहना पसंद करता है, लेकिन जो बाल्यावस्था होती है बालक उसमें खेलना पसंद करता है, यानी उसे एकांत में रहना पसंद नहीं होता है, वह लोगों से जुड़ना पसंद करता है। इसीलिए इस अवस्था में बालक बहिर्मुखी व्यक्तित्व वाला हो जाता है। अगला है संवेगों का दमन।
इस अवस्था में बालक और बालिकाएं जो हैं वे अपने संवेगों का दमन करते हैं, यानी जो गलत चीज़ें हैं उनको अपने घर में नहीं बताते हैं और अपनी भावनाओं को कंट्रोल करते हैं इस अवस्था में। अगला पॉइंट है मानसिक योग्यता में विकास। देखिए, जो शैशवावस्था में बच्चा होता है उसके पास मानसिक योग्यताएं ज़्यादा नहीं होती हैं, लेकिन जैसे ही वह बाल्यावस्था में आता है उसके पास मेंटल एबिलिटी विकसित होने लगती है, तो मानसिक योग्यता में जो है इसमें वृद्धि होती है। काम प्रवृत्ति की न्यूनता। देखिए, बाल्यावस्था में जो बालक होता है, बालक या बालिकाएं होती हैं, उनके अंदर काम प्रवृत्ति की न्यूनता होती है। क्यों होती है? क्योंकि वो खेलने में ज़्यादा रुचि रखते हैं, दिन भर वो खेलते ही रहते हैं, तो इस तरफ इनका काम प्रवृत्ति की तरफ उनका कोई ध्यान ही नहीं जाता है। इसी वजह से काम प्रवृत्ति की न्यूनता होती है बाल्यावस्था में। अगला पॉइंट है सामूहिक प्रवृत्ति की प्रबलता। देखिए, बालक जो बाल्यावस्था में आ जाता है वह समूह में रहना शुरू कर देता है। 6 से 9 वर्ष के जो बालक होते हैं वह छोटे छोटे समूहों को बनाना शुरू कर देते हैं, लेकिन जैसे ही बाल्यावस्था की अंतिम चरण की ओर प्रस्थान करते हैं तो ये काफ़ी बड़े बड़े समूहों में जाने लगते हैं। अगला पॉइंट है सामूहिक खेलों में रुचि। तो जो बच्चे होते हैं बाल्यावस्था में वो समूहों में खेलना पसंद करते हैं, जैसे क्रिकेट है, फुटबॉल है, तो इस तरीके से जो है बच्चे खेलना शुरू कर देते हैं। अगला पॉइंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, चुस्ती की आयु और गंदी आयु। चुस्ती की आयु और गंदी आयु जो है बाल्यावस्था को कहा जाता है। देखिए, चुस्ती की आयु क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें जो बच्चा होता है वो काफ़ी चुस्त दुरुस्त होता है, उसको खेलने की काफ़ी जिज्ञासा होती है, तो वो दिन भर खेल सकता है। भूखा होगा लेकिन वो खेलता रहेगा, मतलब उसके अंदर चुस्ती बनी रहेगी। तो चुस्ती की आयु होती है गंदी आयु, यानी बालक इसमें खेलता रहेगा और उसके अगर हाथ पैर गंदे हो जाते हैं तो वो आकर अगर खेल कर आया है तो ज़रूरी नहीं है कि वो हाथ धोए या पैर धोए, वो आकर जैसा होता है गंदा संदा वो आकर बिस्तर पर बैठ जाता है, चेयर पर बैठ जाता है, और अगर हम उसे खाने को देते हैं तो वो ऐसे ही खाने लगता है। तो मतलब उसे पता नहीं होता है या वो ध्यान नहीं देता है कि उसे क्या करना है, तो इसी वजह से जो है ये गंदी आयु कहलाती है। यानी बच्चा जो है खेलता हुआ आता है गंदा संदा होकर, और अगर हम उसे कुछ भी खाने को देते हैं तो वो खा लेता है, तो इसी वजह से जो है इसे गंदी आयु भी कहा जाता है। अगला है मूर्त चिंतन की प्रवृत्ति।
मूर्त क्या होता है? मतलब जो प्रत्यक्ष चीज़ों से जुड़ा हुआ चिंतन होता है वो होता है आपका मूर्त चिंतन। तो प्रत्यक्ष चीज़ों पर आधारित चिंतन इसमें प्रारंभ कर देता है एक बालक। तो इस प्रकार जो है हमारा आज का टॉपिक बाल्यावस्था समाप्त होता है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एडोलसेंस यानी किशोरावस्था के साथ, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो thank you friends, आपका मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।